हेलो गाइस, मैं हूं आपका मेंटोर arjun Dua। आपका मेरे चैनल NCERT MATH GURU पर स्वागत है। आज हम करेंगे class9 NCERT MATH का 15 चैप्टर, 15 चैप्टर में 15.1 एक्सरसाइज। तो देखिए, इसके सबसे पहले हमने इसके एग्जाम्पल्स कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने पहले एग्जाम्पल्स नहीं किए तो आप मेरी पिछली वीडियो जाकर देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको class9 से रिलेटेड नए नए वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएँ। तो चलिए अब हम अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं 15.1। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास इसमें, in a cricket match a batswoman hits a boundary 6 times out of 30 balls she plays, find the probability that she did not hit a boundary. तो सबसे पहले देखिए क्रिकेट मैच है, उसमें जो है बैट्सवुमन ने 6 टाइम्स को है बाउंड्रीज को हिट किया है और 30 बॉल में से। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें यहाँ पर फाइंड क्या करना है, find the probability that she did not hit a boundary. तो यहाँ पर हमें फाइंड करना है कि इसने कितनी बार हिट नहीं किया, उसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो हमारे पास देखिए गिवन क्या है, उसने 6 टाइम्स जो है हिट किया है बाउंड्री पे। तो हम क्या करेंगे, 30 बॉल में से जिसने 30 बॉल प्ले किए हैं उसमें से 6 माइनस कर देंगे, तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, किसकी वैल्यू आ जाएगी कि उसने उस पर बाउंड्री पे हिट नहीं किया, वो वाली वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। तो हम वही करेंगे, 30 में से 6 माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 24, यानी कि number of balls in which she did not hit any boundary equal to 24। तो ये 24 आ गई है। अब हमें इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, पी ई वन यानी कि पी प्रोबेबिलिटी इवेंट लेंगे ई को, और इवेंट क्या रहेगा हमारा, मैंने आपको बताया इवेंट हमारे पास रहेगा she did not hit a boundary, यानी कि जो इसके बारे में हम प्रोबेबिलिटी फाइंड कर रहे हैं हमने वो वैल्यू लिखनी है, वैल्यू यानी कि उसने 24 ऊपर आ जाएगा, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम हमारे पास कितने होंगे 24। फेवरेबल आउटकम का मतलब जो हमें जिसकी वैल्यू को हमें फाइंड करना है, जिसकी प्रोबेबिलिटी हमें निकालनी है, यानी कि number of balls in which she did not hit any boundary हम उसको ऊपर लिखेंगे, यानी कि 24 हमने ऊपर लिखा और नीचे क्या लिखेंगे, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, यानी कि टोटल नंबर ऑफ बॉल्स, यानी कि उसने कितनी बॉल्स प्ले की थी 30, तो यानी कि 24 अपॉन 30। तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी 4/5, यानी कि इसने जो है हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी थी कि उसने कितनी बार बाउंड्री पे हिट नहीं किया, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी 4/5। तो इस तरह से हमने इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड कर ली है। अब हम इसका सेकंड सम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, 1500 families with the 2 children were selected randomly and the following data were recorded. तो देखिए यहाँ पर जो है 1500 फैमिलीज हैं जिसमें 2 चिल्ड्रंस हैं तो अब देखिए टू चिल्ड्रन किस अकॉर्डिंग हमारे पास गिवन है, number of girls in a family की नंबर ऑफ गर्ल्स गिवन है और नंबर ऑफ फैमिलीज की अकॉर्डिंग हमारे पास गिवन है। तो देखिए ऐसी फैमिलीज जिनमें दो गर्ल्स हैं वो फैमिलीज कितनी है, 475 हैं। और देखिए इसी तरह से सेकंड, अगर हमारे पास एक फैमिली में, कोई भी फैमिली में अगर एक गर्ल है तो वो वाली फैमिलीज़ कितनी होंगी, तो वो वाली फैमिलीज़ भी हमारे पास गिवन है 814। इस तरह से एक भी गर्ल ना होने के लिए कितनी फैमिलीज़ गिवन है हमारे पास, 211। देखिए इस तरह से हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन गिवन है। अब हमें क्या फाइंड करना है, compute the probability of a family chosen at randomly having. तो यहाँ पर देखिए two girls, one girl, no girl, तो हमें यहाँ पे इसकी इनकी प्रोबेबिलिटी जो है फाइंड करनी है। तो सबसे पहले देखिए टू गर्ल्स की कितनी फैमिलीज है, जिसमें टू गर्ल्स हैं वो कितनी फैमिलीज हैं, 475। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था 475 है। तो ये हमारा नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम आ जाएगा। और टोटल नंबर कितने रहेंगे, टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है, 1500, जो हमें स्टार्टिंग में ही गिवन था। ये देखिए इस तरह से हम उसको लेंगे। तो देखिए अब क्या प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारे पास, प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारे पास number of families having two girls, उसको ऊपर लिखना है, number of total, total number of families उसको हम नीचे लिखेंगे। तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 475 अपॉन में 1500। इसको हम थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 19 अपॉन 60। तो इसकी ये क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। तो आपने ध्यान रखना है, आपने स्टार्टिंग में ये चीज़ लिखनी है, जब भी आप प्रोबेबिलिटी फाइंड करें तो आपको ये लिखना होगा। या आप लिख सकते हैं पी ब्रैकेट में ई वन, या फिर इस, आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं। पी डालना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि पी का मतलब यहाँ पे कैपिटल पी डालना है, कैपिटल पी का मतलब प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो देखिए इसी तरह से अब हम इसका सेकंड पार्ट फाइंड करेंगे। सेकंड पार्ट में हमारे पास था वन गर्ल की प्रोबेबिलिटी हमें फाइंड करनी है। तो वन गर्ल कितनी थी, कितनी फैमिलीज में थी, वन गर्ल जो है 814 फैमिलीज में थी। तो इसकी प्रोबेबिलिटी हम अब फाइंड करेंगे। तो 814 जो है हमारा फेवरेबल आउटकम आ गया। टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने थे, यानी कि टोटल फैमिलीज कितनी है, 1500 है, यानी कि हमारा प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी 814 अपॉन में 1500। तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो प्रोबेबिलिटी क्या होगी हमारी 407 अपॉन 750। तो इस तरह से हमने इनको सॉल्व करना है। तो इस तरह देखिए हमारे पास जो है थर्ड पार्ट है, number of families having no girl, यानी कि अब हमें यहाँ पे फाइंड किसकी करनी है, जिसमें एक भी गर्ल नहीं है उन फैमिलीज की प्रोबेबिलिटी अभी हम फाइंड करनी है। तो ऐसी कितनी फैमिलीज है जिनमें एक भी गर्ल नहीं है, वो है 211 फैमिलीज। तो 211 फैमिलीज को देखिए किस तरह से सॉल्व करेंगे, किस, इसकी प्रोबेबिलिटी किस तरह से निकालेंगे। जैसे कि पिछले सम्स में भी किया है हमने, पिछले पार्ट में किया है। क्या करेंगे, 211 ऊपर रखेंगे, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम्स, या फिर कह सकते हैं number of families having no girl, उसको हमने ऊपर लिखना है। और जिसकी जिससे निकाल रहे हैं यानी कि टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज या फिर टोटल नंबर ऑफ आउटकम कितने होंगे, 1500। तो इसको हमने इस तरह से लिखना है। तो यानी कि ये हमारी क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी हो जाएगी।
जैसा कि मैंने आपको जब मैं एग्जाम्पल करवा रहा था तब भी मैंने आपको बताया था कि प्रोबेबिलिटी हमारी हमेशा वन से छोटी रहेगी, यानी कि ज़ीरो और वन के बीच में रहेगी। ज़ीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है। वन कब होगी? जब इसका सम हम करेंगे, यानी कि इन तीनों का देखिए जो हमारी वैल्यू आई है nineteen upon sixty, four hundred seven upon seven hundred fifty, two hundred eleven upon fifteen hundred, इनकी अगर वैल्यू इनको प्लस कर लेंगे हम, जैसे कि एलसीएम लेके सॉल्व कर लेते हैं, इसको प्लस करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या रहेगी, वन रहेगी। देखिए इस तरह से हमारे पास ये हमेशा वन ही रहेगा। जब भी हम सम करेंगे प्रोबेबिलिटी हमेशा वन रहेगी। अगर वन से बड़ी आती है तो हमने जो है सम गलत किया है, तो आपको इससे भी पता लग जाएगा। तो देखिए इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास। In a particular section of class ninth forty students were asked about the months of their birth and the following graph was prepared for the data so obtained. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या है, सबसे पहले इन्फॉर्मेशन class9 में जो है फोर्टी स्टूडेंट्स हैं, उनसे पूछा गया था कि उनके बर्थ डेट कौन सी है, यानी तो देखिए किस तरह से, देखिए जो आपको ये ग्राफ दिख रहा है इस तरह से हमने इसको रिप्रेजेंट किया है। अब इसमें हमें देखिए बताना क्या है, find the probability that a student of the class ninth was born in August. तो देखिए यहाँ पर जो है class9 में जो है अगस्त में, अगस्त के महीने में, अगस्त के मंथ में कौन कितने स्टूडेंट्स जो हैं बर्थ हुए थे। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले मंथ में देखिए यहाँ पर अगस्त हमारे पास कहाँ है, तो ये अगस्त देखिए यहाँ पर हमारे पास ये रहा। अगस्त के महीने में देखिए यहाँ पर स्टूडेंट्स कितने हैं, अगस्त के महीने में सिक्स स्टूडेंट है, यानी कि अगस्त के महीने में सिक्स स्टूडेंट का जन्म हुआ था। तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या बन जाएगी हमारे पास, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने थे, फोर्टी थे, और यहाँ पे अगस्त के लिए यानी कि फेवरेबल आउटकम हमारा यही रहेगा सिक्स। तो अब क्या करेंगे, number of students born in August six, total number of students consider हमने कितने किए थे फोर्टी, यानी कि सिक्स अपॉन फोर्टी। तो आप इसको यहाँ तक भी लिख सकते हैं, अगर आपको सॉल्व करना आता है तो आप इसको सॉल्व भी कर दीजिए। तो हमारी वैल्यू आ जाएगी सॉल्व करने के बाद थ्री अपॉन ट्वेंटी। तो देखिए किस तरह से किया था हमने इसको, ये हमने जो है टू के टेबल पे इसको काटा है, यानी कि टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर और ये ट्वेंटी। तो इस तरह से देखिए थ्री अपॉन ट्वेंटी आएगा। एक मैंने आपको करके दिखाया था किस तरह से हमने इसको फाइंड किया है। तो देखिए इसी तरह से हमारे पास जो है क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में देखिए हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, three coins are tossed simultaneously two hundred times with the following frequencies of different outcomes. तो देखिए यहाँ पर हमने जो है थ्री कॉइन्स को लगातार टॉस किया है टू हंड्रेड टाइम्स, जिससे हमारे पास जो है कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे पास गिवन आ चुकी है। देखिए इस तरह से है, थ्री हेड, अगर हमने थ्री कॉइन्स लगातार टॉस किए हैं उसमें थ्री हेड आने जो है फ्रीक्वेंसी कितनी बार मतलब आया होगा, वो ट्वेंटी थ्री बार आया है। इस तरह से टू हेड कितनी बार आया, टू हेड सेवेंटी टू टाइम्स आया है। वन हेड आया है, वन हेड हमारे पास सेवेंटी सेवन टाइम्स आया, एक भी हेड नहीं आया मतलब ट्वेंटी एट टाइम्स आया, यानी कि उसमें एक भी हेड नहीं होगा।
तो इसी तरह देखिए अब हमें फाइंड क्या करना है, if the three coins are simultaneously tossed again compute the probability of two heads coming up, यानी कि हमें किसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है, टू हेड्स। टू हेड देखिए यहाँ पर कहाँ पर है, टू हेड्स से सेवेंटी टू टाइम्स आया है। तो अब क्या करेंगे हम, number total number of toss कितने, हमने कितने टाइम्स टॉस किया है, टू हंड्रेड टाइम्स को टॉस किया था। तो टोटल नंबर ऑफ टॉस कितना है, टू हंड्रेड टाइम्स है, और हमारा फेवरेबल आउटकम यानी कि number of times two head occur, यानी कि टू हेड कितनी बार आया था, सेवेंटी टू टाइम्स आया था। तो यहीं पे प्रोबेबिलिटी बना देंगे हम। प्रोबेबिलिटी क्या होगी, number of times two head occur और डिवाइड में क्या आएगा, टोटल नंबर ऑफ टॉस। तो यहाँ पे सेवेंटी टू अपॉन टू हंड्रेड हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका सोल्यूशन आपके सामने यानी कि नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव आपकी क्या आ जाएगी, प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। तो आपने देखिए इस तरह से इसको ध्यान रखना है, इसके आगे जरूर लिखना है प्रोबेबिलिटी किसकी फाइंड कर रहे हैं वो हम इसको ब्रैकेट में शो करेंगे। आप इसको इवेंट भी दे सकते हैं, कैपिटल ई लिख दीजिए आप इसको चाहे। इस तरह देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, an organisation selected 2400 families at random and surveyed them to determine a relationship between income level and the, the number of vehicle in a family. The information gathered is listed in the table below. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या है इन्फॉर्मेशन गिवन है इस टेबल में। देखिए जो 2400 हमारे पास फैमिलीज हैं उसकी इनकम और व्हीकल्स में रिलेशन बताया गया है। तो देखिए जो मंथली इनकम है लेस देन सेवन थाउजेंड यानी कि सात हज़ार से उनकी जो है इनकम कम है, उनमें हमें व्हीकल बताए गए हैं। तो देखिए अगर उनके व्हीकल देखिए, अगर एक भी व्हीकल ना हो ऐसी फैमिलीज कितनी हैं, ऐसी फैमिली देखिए टेन है जिसकी सात हज़ार से वैल्यू सात हज़ार से रुपए कम इनकम में है और जीरो व्हीकल है। जीरो व्हीकल में कितनी फैमिलीज हैं, टेन। इस तरह वन व्हीकल में कितनी फैमिलीज हैं, वन सिक्सटी। टू व्हीकल्स में कितनी फैमिली है, ट्वेंटी फाइव, और टू से ज़्यादा है अगर व्हीकल वो कितनी फैमिलीज हैं, जीरो। इस तरह से देखिए हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन भी गिवन है। अगर सात हज़ार से दस हज़ार के बीच में है और जीरो व्हीकल है तो कितनी फैमिली है, वन व्हीकल है तो कितनी फैमिली है, वो सारा हमारे पास यहाँ पे गिवन है। अब हमें जो है प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो देखिए किस तरह से करेंगे। सबसे पहले देखिए क्या गिवन है, suppose a family is chosen, find the probability that the families chosen is. अब देखिए अर्निंग उनकी अगर दस हज़ार से तेरह हज़ार के बीच में है और उनकी एग्जैक्टली टू टू व्हीकल है, तो ये देखिए हमारे पास दो इन्फॉर्मेशन आ गई, एक इनकम की आ गई इन्फॉर्मेशन और एक व्हीकल की आ गई, यानी कि दस हज़ार से तेरह हज़ार के बीच में मंथली इनकम उनकी गिवन है और एग्जैक्टली उनके पास टू व्हीकल है, तो हमें वो वाली उसकी जो है प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो सबसे पहले देखिए टेन थाउजेंड से थर्टीन थाउजेंड के हमारे पास कहाँ पे टेबल गिवन है, टेबल में यहाँ पे देखिए गिवन है, ये रहा।
इसमें जो है एग्जैक्टली टू व्हीकल कितने फैमिलीज़ के पास हैं, 29। तो देखिए अब क्या करेंगे, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम कितने आ गए, 29, यानी कि ऐसे कितने पर्सन हैं जिनके पास टू व्हीकल हैं लेकिन उनकी सैलरी कितनी है, 10,000 से 13,000 के बीच में है, तो वो है 29 पीपल यानी 29 फैमिलीज। अपॉन में क्या लिखेंगे, total number of family, total कितनी फैमिलीज गिवन है हमारे पास 2400, तो अपॉन में 24 हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड कर ली है। तो देखिए इसी तरह से हमारे पास सेकंड पार्ट है, इसी में ध्यान से समझिए। देखिए 16,000 और मोर पर मंथ, यानी कि उनकी अर्निंग जो है 16,000 और उससे ज़्यादा है और उनके पास एग्जैक्टली वन व्हीकल है, तो वो हमें बतानी है कि कितनी फैमिलीज होंगी। तो देखिए 16,000 और मोर यहाँ पे बताया गया है, यानी कि 16,000 या 16,000 से ज़्यादा जो है उनकी इनकम है। और उनके व्हीकल कितने हैं, उनके व्हीकल में हमें बताना है एक व्हीकल में कितनी फैमिलीज आएंगी, 579, यानी कि 579 ऐसी फैमिलीज हैं जिनके पास एक व्हीकल है। तो देखिए एक व्हीकल में हमारे पास 579 फैमिलीज हैं जिनकी 16,000 या 16,000 से ज़्यादा इनकम है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी हम फाइंड करेंगे। तो प्रोबेबिलिटी फाइंड करने के लिए सबसे पहले ऊपर क्या लिखना है, number of favourable outcome. Number of favourable outcome क्या है, 579, यानी कि उनके पास एक व्हीकल है और 16,000 या 16,000 से ज़्यादा उनकी इनकम है। वो कितनी फैमिलीज हैं, 579। अपॉन में क्या लिखना है, अपॉन में लिखेंगे टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज, यानी कि टोटल नंबर ऑफ फैमिलीज कितनी है, 2400। तो इस तरह से इसको सॉल्व करना है, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी देखिए 193 अपॉन 800। नेक्स्ट है हमारे पास third part, earning less than 7000 per month और डज नॉट एनी व्हीकल। तो देखिए उनकी जो है लेस देन 7000 जो है सैलरी है, इनकम है, और उनकी एक भी एक भी व्हीकल नहीं है। तो ऐसी कितनी फैमिलीज हैं लेस देन 7 में, देखिए लेस देन 7 में हमारे पास ये रहा इन्फॉर्मेशन, और जीरो व्हीकल होंगे, यानी कि 10 फैमिलीज है जिनके पास एक भी व्हीकल नहीं है। तो 10 अपॉन में क्या हो जाएगा, 10 अपॉन में 2400 हो जाएगा। यानी कि प्रोबेबिलिटी हमें फाइंड करनी है जिनकी सैलरी यानी कि जिनकी इनकम 7000 से कम है पर मंथ, वो है, उसमें देखेंगे तो देखिए इस तरह से हमारे पास आ जाएगा 10 अपॉन 2400। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, आपकी वैल्यू आ जाएगी 1 अपॉन 240। इस तरह से देखिए नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ पार्ट, उनकी अर्निंग देखिए 13,000 और 16,000 के बीच में है और उनके पास कितने व्हीकल हैं, मोर देन 2 व्हीकल्स। तो ऐसी फैमिलीज देखनी है हमें। अब देखिए 13,000 से 16,000 के बीच में हमारे पास क्या है, तो देखिए 13,000 और 16,000 के बीच में हमारे पास ये रहा, और कि 2 से ज़्यादा जो है व्हीकल हैं, 2 से ज़्यादा व्हीकल अबव 2 होंगे, यानी कि 25 फैमिलीज हैं जिनके पास 2 अबव व्हीकल हैं।
तो क्या करेंगे हम 25 अपॉन क्या लिखेंगे 2400। कैसे लिखेंगे, नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम क्या है हमारे पास 25 है, यानी कि मोर देन टू व्हीकल्स इनके पास है। और अपॉन में क्या लिखना है, total number of families, total number of families कितनी है 2400, यानी कि 25 अपॉन 2400। फिर इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी वन अपॉन नाइन्टी सिक्स। इस तरह से देखिए लास्ट पार्ट हमारे पास गिवन है, जिनके पास more than one vehicle, not more than one vehicle, यानी कि जिसके पास एक से ज़्यादा व्हीकल नहीं है, यानी कि उसके पास एक भी एक भी व्हीकल ना हो या फिर एक व्हीकल हो, उससे ज़्यादा व्हीकल नहीं है, यानी कि ज़ीरो और वन की जो है उनको ऐड कर देंगे, जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन गिवन है उनको ऐड कर देंगे। तो देखिए पहले आप इनको ऐड कर लीजिए जिनके पास एक भी व्हीकल नहीं है, और जिनके पास एक व्हीकल है उनको ऐड कर दीजिए। इन दोनों को हम ऐड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू देखिए क्या आ जाएगी, ऐड करने पर 2062 आ जाएगी। देखिए इस तरह से आपने इनको ऐड किया और अपॉन में क्या लिखेंगे 2400, 2400 क्यों लिखेंगे, प्रोबेबिलिटी फाइंड करने के लिए हम लिखेंगे अपॉन में number of total number of outcomes, यानी कि हमारे पास इस तरह से इसकी वैल्यू आ जाएगी। इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 1031 अपॉन में 1200। इस तरह से हमने इसको सॉल्व किया है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, question number six, following table shows the performance of two sections of students in mathematics test of 100 marks. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है इन्फॉर्मेशन गिवन है टू सेक्शंस की। तो देखिए इस तरह से जो है इनका मैथ का टेस्ट होता है हंड्रेड नंबर का, उसके हिसाब से जो है उसके मार्क्स के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स बताए गए हैं। जीरो से ट्वेंटी मार्क्स जिसके हैं वो कितने स्टूडेंट हैं, सेवन, ट्वेंटी से थर्टी जिनके मार्क्स आए हैं वो हैं टेन स्टूडेंट। इस तरह से देखिए इन्फॉर्मेशन हमारे पास ये गिवन है। तो अब हमें फाइंड क्या करना है, find the probability that a student obtained less than twenty percent in the mathematic test, यानी कि लेस देन ट्वेंटी। तो लेस देन ट्वेंटी कहाँ पे होंगे हमारे पास, ये सेवन, ये ट्वेंटी और थर्टी, यानी कि ट्वेंटी से ज़्यादा और थर्टी से कम हमारे पास ये होंगे। लेस देन ट्वेंटी का मतलब ट्वेंटी से कम होंगे, जीरो से ट्वेंटी तक के बीच में, यानी कि सेवन हो जाएंगे। सेवन स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके लेस देन ट्वेंटी आए हैं, यानी कि प्रोबेबिलिटी क्या होगी, number of students who obtained less than twenty percent upon में total number of student. Total number student कितने थे, नाइन्टी स्टूडेंट हैं, जिनके जिनमें से सात स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके बीस परसेंट यानी कि बीस नंबर से कम आए हैं, यानी कि सेवन अपॉन नाइन्टी हो जाएगा। इस तरह से देखिए नेक्स्ट पार्ट हमारे पास क्या गिवन है, find the probability that a student obtained marks sixty और अबव। तो देखिए यहाँ पर ऐसे बताना है कि सिक्सटी और सिक्सटी से ज़्यादा किन किन स्टूडेंट्स के आए हैं। तो देखिए सिक्सटी तो यहाँ पे हमारे पास ख़त्म हो रहा है, यानी कि ये फिफ्टी नाइन तक होगा। तो सिक्सटी से यहाँ पे लेंगे हम सिक्सटी टू सेवेंटी अबव, तो इन दोनों को क्या करेंगे हम ऐड कर लेंगे, फिफ्टीन को फिफ्टीन प्लस एट ऐड कर देंगे, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। फिर इसकी प्रोबेबिलिटी हम फाइंड करेंगे। तो in number of students who obtained sixty marks और मोर, फिफ्टीन प्लस एट कर दिया वो हमने ट्वेंटी थ्री, चाहे आप पहले कर लीजिए चाहे आप इसको इस तरह भी दिखा सकते हैं।
23 अपॉन में क्या हो जाएगा, total number of student. Total number of student कितने थे हमारे पास, टोटल नंबर स्टूडेंट हमारे पास 90 थे। तो इस तरह से हमारी प्रोबेबिलिटी क्या आ जाएगी, 23 अपॉन 90। तो एक बार दोबारा देखिए इसको किस तरह से किया हमने। सबसे पहले पूछा गया था कि 20% से जिनके कम आए हैं नंबर, तो हमने बताया था 0 टू 20 मार्क्स जिनके हैं वो स्टूडेंट्स, यानी कि 7 स्टूडेंट थे। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं, 90, 7 अपॉन 90 कर देंगे तो हमारे पास इसकी प्रोबेबिलिटी आ गई। इसी तरह से नेक्स्ट पूछा गया था हमसे क्वेश्चन 60 मार्क्स और मोर देन 60, यानी कि 60 नंबर और 60 से ज़्यादा किन स्टूडेंट्स के हैं। तो देखिए 60 से 70 के बीच में हमारे पास 15 हैं और उससे ज़्यादा भी बताना है, यानी कि 70 और उससे अबव 8 हैं, यानी कि 15 प्लस 8 कर दिया तो हमारे पास क्या वैल्यू आ गई, 15 प्लस 8 कितना हो जाएगा, 23। 23 अपॉन 90 करेंगे तो इसकी ये हमारी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है हमारे पास, to know the of the students about the subject statistics, a survey of 200 student was conducted, the data is recorded in the following table. तो देखिए यहाँ पर जो है एक ओपिनियन दिया गया था स्टूडेंट्स के लिए स्टैटिक्स को लिए। तो देखिए यहाँ पे किन लोग, किन स्टूडेंट्स ने स्टैटिक्स को लाइक किया और किन स्टूडेंट्स ने डिसलाइक किया। तो देखिए यहाँ पे जो है लाइक स्टूडेंट्स कितने किया ओपिनियन को, कितने जनों ने लाइक किया, 135 स्टूडेंट्स ने लाइक किया, और डिसलाइक कितने स्टूडेंट्स ने किया, 65 स्टूडेंट्स ने किया। अब क्या करेंगे, देखिए अब हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, find the probability that a student chosen at randomly. तो ये देखिए यहाँ पर लाइक स्टैटिक्स कितने लोगों, कितने स्टूडेंट्स ने जो है लाइक किया है इस ओपिनियन को, तो उसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करेंगे। और डज नॉट लाइक इट, यानी कि जिसने इसको लाइक नहीं किया, यानी कि डायरेक्ट कहा जा रहा है कि डिसलाइक की प्रोबेबिलिटी हमें यहाँ पर फाइंड करनी है। पहले लाइक की करेंगे फिर डिसलाइक की करेंगे। तो सबसे पहले लाइक पे आते हैं। तो देखिए लाइक में कितने स्टूडेंट्स हैं, कितने स्टूडेंट्स ने लाइक किया है स्टैटिक्स को, 135 स्टूडेंट्स ने, और टोटल स्टूडेंट्स हैं कितने, 200। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, like upon total student, like कितने हैं 135 अपॉन में 200। तो इस तरह से देखिए number of students who like statistics वो हम ऊपर लिखेंगे 135 और नीचे क्या लिखेंगे total number of students 200, यानी कि 135 अपॉन 200 हो जाएगा। यानी कि इसको सॉल्व कर लेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 27 अपॉन 40। तो इस तरह से देखिए हमने इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड की है। अब हमें फाइंड करना है कि कितने स्टूडेंट्स ने इसे डिसलाइक किया है इस ओपिनियन को। वो है स्टूडेंट 65 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने इस ओपिनियन को डिसलाइक किया है। तो इसकी probability dislike upon total number of student, यानी कि 65 अपॉन 200 कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी इसकी 13 अपॉन 40। तो यहाँ पर हमारे डिसलाइक भी आ गया है। तो देखिए इसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8 है, द डिस्टेंस इन किलोमीटर, जो डिस्टेंस है वो गिवन है किलोमीटर में, ऑफ 14।
Residence to their place of work were found as follow. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन इस तरह से गिवन है। तो देखिए हमें यहाँ पर फाइंड क्या करना है, less than seven kilometre from her place to work. तो देखिए यहाँ पर जो सेवन किलोमीटर से लेस, तो यहाँ पर देखिए ऐसे नंबर जो सेवन किलोमीटर से लेस है, जो भी नंबर यहाँ पर गिवन है सेवन से लेस, वो फाइंड करने हैं। सबसे पहले देखिए ये फाइव थ्री टू, उसके बाद देखिए हमारे पास नेक्स्ट क्या आएगा इसमें, यहाँ पे टू, इस तरह से यहाँ पर देखिए थ्री फाइव सिक्स सिक्स टू, ये हमारे पास जो है सेवन से लेस हैं। तो इन सबको क्या कीजिए, इन सबको गिन लीजिए और इनकी प्रोबेबिलिटी हम फाइंड कर देंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हमारे पास आ जाएगी इनकी प्रोबेबिलिटी, ये नाइन होंगे यानी कि नाइन नंबर्स। आप इनको ब्रैकेट में भी शो कर सकते हैं कि वो कौन कौन से नंबर हैं। तो देखिए one two three four five six seven eight nine, तो ये नाइन नंबर्स थे जो सेवन किलोमीटर से लेस थे, सेवन किलोमीटर से लेस थे। तो हमने इनको क्या किया, इनको काउंट किया और किससे डिवाइड करेंगे, टोटल इंजन है फोर्टीन, तो यहाँ पे फोर्टी, इसको फोर्टी से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए नाइन अपॉन फोर्टी आ जाएगी। इस तरह से देखिए अब नेक्स्ट क्या है हमारे पास, मोर देन और equal to seven kilometre from her place to work. अब मोर देन सेवन बताने हैं, मोर देन सेवन और इक्वल टू सेवन, अब इसमें सेवन भी काउंट होगा और सेवन से ज़्यादा वाले भी काउंट होंगे। तो देखिए कितने रह जाएंगे हमारे पास, जो बाकी रह गए वो सेवन से प्लस सेवन और सेवन के प्लस ही होंगे। तो फोर्टी में से नाइन माइनस कर दीजिए, फोर्टी में से नाइन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, थर्टी वन आ जाएगा। तो ऐसे यहाँ पर थर्टी वन इंजीनियर्स हैं जो सेवन किलोमीटर और इसके इक्वल हैं, यानी कि अबव और इसके इक्वल हैं, यानी कि थर्टी वन अपॉन इंजीनियर्स कितने आ जाएंगे, टोटल इंजीनियर्स कितने हैं फोर्टी, यानी कि थर्टी वन अपॉन फोर्टी हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पार्ट हमारे पास क्या गिवन है, within half kilometre from her place of work. देखिए यहाँ पे जो है इसके हाफ बताने हैं, तो देखिए किस तरह से होगा कि जिनका हाफ से भी कम होगा। तो देखिए हाफ से कम तो हमारे पास कोई है ही नहीं, यहाँ पे सारे इंटीजर्स गिवन है, कोई भी हमारे पास फ्रैक्शन में या फिर रेशनल नंबर कह सकते हैं उसमें गिवन नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगी, प्रोबेबिलिटी ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर ऐसा कोई भी इंजीनियर नहीं है जिसकी किलोमीटर जो है घर से दूर काम तक की दूरी हाफ किलोमीटर में हो, तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारी ज़ीरो। तो देखिए इस तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है। जो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ और टेंथ है वो एक्टिविटी है। मैंने आपको बताया था अगर आपको सम्स और एग्जाम्पल आप अच्छे से कर लेते हैं तो आप एक्टिविटी भी आसानी से कर लेंगे। अगर आपको कोई डाउट आएगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको समझा दूंगा। तो अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हमारा eleventh. Eleven bags of wheat flour each marked five K G actually containing the following weight of flour in K G. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है इलेवन बैग्स है, उनमें फाइव के जी जो है हमने व्हीट फ्लोर डाला है। तो देखिए किस तरह से हमारे पास उसकी इन्फॉर्मेशन गिवन है।
4.97 ये ये जो है केजी में गिवन है। इस तरह 5.05 ये भी केजी में है, 5.08 ये भी सारे जो है हमारे पास केजी में है। अब हमें देखिए फाइंड क्या करना है, find the probability that any of these bag chosen at randomly contain more than 5 KG of flour. तो यहाँ पे हमें बताना है कि 5 केजी से ज़्यादा कितने बैग्स में है। तो देखिए इसको काउंट कीजिए, यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 बैग्स ऐसे हैं जिनमें 5 केजी से प्लस है। तो देखिए स्टार्टिंग में 5.05 केजी है, यानी कि 5 केजी पॉइंट फाइव ग्राम, तो यहाँ पे हमारे पास ये गिवन था। इस तरह से जो हमारे पास ज़्यादा है 5 से हमने उसको काउंट किया है, 5 को काउंट नहीं किया। देखिए जैसे 5.00 यानी कि ये 5 के जी है पूरा, तो हमने इसको काउंट नहीं किया, सिर्फ हमने वो ही काउंट किया जो 5 के जी से मोर हैं। तो वो कितने बैग्स हैं, 7 बैग्स हैं। और टोटल बैग्स हैं कितने, टोटल बैग हमारे पास 11 है। तो उसको हमने डिवाइड किससे करना है, 11 से, यानी कि 7/11 करेंगे तो हमारे पास प्रोबेबिलिटी आ जाएगी किसकी, प्रोबेबिलिटी आ जाएगी हमारे पास मोर देन 5 के जी बैग्स की। तो इस तरह से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, question number twelfth. A study was conducted to find out the concentration of sulfur dioxide in the air parts per million of a certain city. The data obtained for 30 days is as follows. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है, यहाँ पे हमारे पास इंफॉर्मेशन गिवन है एयर की, किसकी, सल्फर डाइऑक्साइड की। तो देखिए यहाँ पे किस तरह से इसको फाइंड करना है हमें, क्या यूज़ करते हुए, using the table find the probability of the concentration of in the interval 0.12 to 0.16 of any of this day. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास 0.212 से लेके 0.16 तक के कितने हैं, तो उनको हम यहाँ पे काउंट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले टोटल डेज कितने हैं, 30 हैं। फिर आप देखिए इस इंटरवल में कितने जो है हमारे पास आते हैं, 0.12 से 0.16 के बीच में। तो देखिए 0.12 से 0.16 के बीच में हमारे पास जो है सिर्फ 2 ही ऐसे हैं जो इसमें आएंगे। तो देखिए हम वो काउंट करते हैं, जैसे कि यहाँ पर 13, इस तरह से हमारे पास एक और आ जाएगा यहाँ पर 12, तो ये दोनों जो है हमारे पास इसमें आएंगे। जो 16 है उस 16 को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि 16 जो है अगले में चला जाएगा, यानी कि जब हम नेक्स्ट इंटरवल बनाएंगे 0.162 जहाँ तक भी हमें कहा जाए वो इंटरवल में हमारे पास, तब 16 हम काउंट करेंगे। जो लास्ट में इंटरवल में आता है उसको हम काउंट नहीं करते। तो यहाँ पर सिर्फ ये दो ही ऐसे पार्ट्स हैं जो हमारे को हमें इस इंटरवल में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर 2 हो गए, तो अब क्या करेंगे, टू अपॉन थर्टी कर देंगे, यानी कि टू अपॉन थर्टी करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, वन अपॉन फिफ्टीन, यानी कि वन अपॉन फिफ्टीन क्या प्रोबेबिलिटी आ गई, किसकी आ गई, probability concentration of sulphur dioxide in the interval 0.12 to 0.16 in a day. तो यहाँ पर कितनी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी, वन अपॉन फिफ्टीन। इस तरह से हमने इसको फाइंड किया। तो देखिए इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13।
तो देखिए the blood group of thirty students of class eighth are recorded as follow. तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है ब्लड ग्रुप गिवन है थर्टी स्टूडेंट्स के। Use this table to determine the probability that a student of this class selected at random has blood group A B. तो यहाँ पर हमें ये चेक करना है कितने स्टूडेंट्स का जो है ब्लड ग्रुप ए बी है। तो सबसे पहले देखिए ए बी जो हमारे पास गिवन है उसको काउंट कीजिए, वन टू थ्री। तो ये हमारे पास थ्री ही स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप जो है ए बी है, बाकियों का ए बी और ओ है। तो यहाँ पर सिर्फ थ्री स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप ए बी है। तो हमें उसकी प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है। तो देखिए probability a student has blood group A B, तो कितने स्टूडेंट हैं उसको हमने ऊपर लिखा थ्री स्टूडेंट, यानी कि नंबर ऑफ फेवरेबल स्टूडेंट्स कितनी है थ्री, और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं थर्टी। तो थ्री अपॉन थर्टी हो जाएगा। थ्री अपॉन थर्टी को सॉल्व कर लेंगे तो क्या आ जाएगा वन अपॉन टेन। तो ये क्या हो गई हमारी प्रोबेबिलिटी। ये लास्ट सम था हमारा। तो देखिए चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको class9 से रिलेटेड नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।